हेलो दोस्तों, आज मैं आप सबको बताने वाला हूं Play Store की बहुत बड़ी update के बारे में। जैसे कि भाई अगर कुछ लोग को पता होगा, कुछ लोग को नहीं पता होगा, तो अगर आपको भी Play Store की update के बारे में नहीं पता है तो प्लीज़ भाई आप इस वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपको Play Store का जो नया नया update आया है उसके बारे में पता चल जाएगा। जैसे कि जो Play Store का update हुआ है भाई, उसमें जो हमारा सभी ऐप्स को update मारने का सिस्टम होता है वह सब सिस्टम चेंज कर कर कुछ अलग कर दिया गया है। तो भाई अलग होने पर बहुत लोग को प्रॉब्लम हो रही है update होने के बाद। तो भाई मैं उस आपको बताऊंगा, आप सब Play Store update होने के बाद आप अपने app को update kaise kar सकते हो। जैसे कि app को update करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, या फिर भाई आप कह सकते हो जो app है वो update नहीं हो पा रहा है। तो आज मैं बताऊंगा Play Store update होने के बाद आप अपने मोबाइल के सभी app को update kaise kar सकते हो। इसलिए भाई वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और वीडियो को ज़रा भी स्किप मत करना, नहीं तो भाई आप वीडियो समझ नहीं पाओगे। आप सब अपने Play Store से सभी app को update kaise kar सकते हो। तो भाई हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड, सबसे पहले हम अपने होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। होम स्क्रीन पर आने के बाद Play Store में चले जाएंगे। जैसे कि भाई Play Store में जाने के बाद हमें यहाँ पर भाई update का option आता था, जो कि update का option इस टाइम नहीं आ रहा है। देख सकते हैं भाई आप यहाँ पर कोई भी update का सिस्टम नहीं आ रहा है। तो आप भाई update अपने app को कैसे मार सकते हैं जो आपका app update मांग रहा है, उसके लिए भाई आपको जो ऊपर एक आपके फ़ोटो का लोगो है भाई, उस फ़ोटो के लोगो पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि भाई मैंने उस फ़ोटो के लोगो पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद भाई देखिए आप सबके सामने माई ऐप एस गेम का option आ रहा है, उस पर हमें क्लिक करना पड़ेगा। अगर भाई उस पर हम क्लिक कर देंगे तो जो भी update है वो हमारा ऑटोमेटिक आने लगेगा। भाई देख सकते हैं हमारे दो एप्लीकेशन जो update मांग रहे हैं और सब भाई update हो गया है। और भाई अगर आपको भी नहीं पता तो प्लीज़ भाई आप भी यहाँ से अपने फ़ोन की सभी app को update मार सकते हैं। तो भाई यह एक Play Store का new update है जो कि पहले ऐसा नहीं था। तो भाई अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ भाई वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और ज़्यादा से ज़्यादा share करो। धन्यवाद भाई।